अस्सलामुअलैकुम। M G T two zero one financial management की जी डी बी वन का सोल्यूशन आज हम इस वीडियो में करेंगे। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करें। यहाँ पे कुछ सिनेरियो बताया गया है कि इन्वेस्टमेंट डिसीजन जो होते हैं वो वैल्यूएशन ऑफ इन्वेस्टमेंट पे डिपेंड करते हैं जो कि स्टॉक मार्केट में अवेलेबल होती हैं। ठीक है, इसके अलावा अदर मार्केट्स में भी कुछ फैक्टर्स हैं जो कि इसको इफ़ेक्ट करते हैं, जिसमें आप इंट्रिंसिक वैल्यू जो कि कंपनी की वैल्यू होती है उस पर डिपेंड करते हैं कि वैल्यू ऑफ सिक्योरिटी के फंडामेंटल फैक्टर्स क्या हैं। जो इंट्रिंसिक वैल्यू अलाउ करती है इन्वेस्टर को कि वो इन्वेस्टमेंट में डिसीजन करे कि वो ओवर वैल्यूड क्या चीज़ है और अंडर वैल्यूड सिक्योरिटीज़ क्या चीज़ है और वो किस में ज़्यादा वो बेहतर तरीके से इन्वेस्ट कर सकता है। आपको तीन सिक्योरिटीज़ के बारे में बताया गया है, आपने इनकी कैलकुलेशंस करनी है। सिक्योरिटी नंबर वन में आपको बताया गया कि एक बॉन्ड जो है वो इशू किया जाता है फॉर एवर के लिए, उसकी फेस वैल्यू वन थाउजेंड है, जो कि पेन एनुअल कूपन इसमें जो पे किया जा रहा है वो ट्वेल्व परसेंट है और बॉन्ड जो है वो करंटली सेलिंग हो रही है, उसकी मार्केट प्राइस जो है वो नाइन एटी है, जबकि रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है वो है फिफ्टीन परसेंट। ठीक है, सिक्योरिटी नंबर टू में आपको प्रेफर्ड स्टॉक के बारे में बताया जा रहा है कि ये एक एनुअल डिविडेंड इसका टेन परसेंट पर शेयर है और इसकी जो वैल्यू है वो है एटी रुपीज़ पर शेयर। शेयर जो है उसकी मार्केट वैल्यू वो सेवेंटी फाइव रुपीज़ पर शेयर है, जबकि रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न भी इसका फिफ्टीन परसेंट है। सिक्योरिटी नंबर थ्री में कॉमन स्टॉक्स जो है उसकी फेस वैल्यू रुपीज़ हंड्रेड है और कंपनी जो इसका पेड कर रही है वो है ten rupees ten per share dividend last year. Last year का जो डिविडेंड होगा वो दस रुपये होगा पर शेयर का। Annual growth rate of dividend है फाइव परसेंट और share are currently selling at rupees eighty per share, मतलब मार्केट प्राइस ये होगी, जबकि रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न इसका भी फिफ्टीन परसेंट है। रिक्वायर्ड आपको क्या है कि आपने इंट्रिंसिक वैल्यू करनी है, जो कि तीनों सिक्योरिटीज़ बताई गई इनकी इंट्रिंसिक वैल्यूज़ को फाइंड करना है और ये बताना है कि कौन सी जो सिक्योरिटी है वो अंडर वैल्यूड है और कौन सी ओवर वैल्यूड है। और formula and working is mandatory. आप अगर फार्मूला नहीं लगाएंगे और वर्किंग नहीं करेंगे तो आपको मार्क्स नहीं मिले जाए मिलेंगे, कम मार्क्स मिलेंगे या फिर। और उसके बाद में बेस्ड ऑन इंट्रिंसिक वैल्यू आपने ये सिलेक्ट करना है कि कौन सी जो सिक्योरिटी है वो बेस्ट वन है और उसकी सिलेक्शन पे आपने प्रॉपर रीजनिंग भी करनी है। ठीक है, चलते हैं हम इसके सोल्यूशन की। जी टी टू ज़ीरो वन की जी डी बी का सोल्यूशन हम करने वाले हैं। आपने इसको कॉपी पेस्ट बिल्कुल भी नहीं करना। कैलकुलेशंस आप देख सकते हैं, बाकी कैलकुलेशन आपने सारी खुद करनी है। ठीक है, और उसके बाद में आपने अपने थीम नंबर MGT201 के थीम नंबर 4 को भी थॉरली पढ़ना है। चलते हैं सोल्यूशन की तरफ। तो पार्ट ए में क्या बताया जा रहा है कि हमने इंट्रिंसिक वैल्यू सबसे पहले बॉन्ड की फाइंड आउट करनी है। यहाँ पे जो बॉन्ड है वो उसकी जो इनफाइनाइट टाइम के लिए उसको इशू किया गया है, तो ये परपेचुअल बॉन्ड होगा और इसकी जो इसका फॉर्मूला क्या होगा, V is equal to interest over required rate. ठीक है, तो इसमें हम सबसे पहले जो गिवन वैल्यूज़ हैं उनको देखते हैं कि फेस वैल्यू 1000 थी, एनुअल कूपन जो था हमारा वो 12% था, मार्केट प्राइस हमारी 980 थी और रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न वो जो कि जिसे आर कहते हैं वो 15% था। अब इस फार्मूला में हम इसकी वैल्यूज़ को पुट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमें इंटरेस्ट को कैलकुलेट करना है। इंटरेस्ट जो हमारी होगी वो 1000 फेस वैल्यू मल्टीप्लाई बाई हमारी एनुअल कूपन रेट होगा, तो वो बन जाएगी हमारी इंटरेस्ट जो रुपीज़ 120। उसके बाद में इस फॉर्मूला में इसकी वैल्यू को पुट करें तो V is equal to या intrinsic value is equal to 120 over 15%। ठीक है, और इसको कैलकुलेशन के बाद आपको जो इसकी वैल्यू आएगी इंट्रिंसिक वैल्यू वो होगी 800। हमारी मार्केट प्राइस जो है वो 980 है और इंट्रिंसिक वैल्यू जो है वो 800 है। जैसा कि हम देख रहे हैं कि मार्केट वैल्यू जो कि इंट्रिंसिक वैल्यू से ज़्यादा है, तो ये जो है ओवर वैल्यूड बॉन्ड होगा या ओवर वैल्यूड सिक्योरिटी होगी और ये रिकमेंडेड नहीं होगी। ठीक है, उसके बाद में आपने नेक्स्ट वन की कैलकुलेशन करनी है जो कि प्रेफर्ड स्टॉक है। इसमें भी हम गिवन वैल्यू फेस वैल्यू जो है एटी रुपीज़ पर शेयर है, एनुअल डिविडेंड 10% है, मार्केट प्राइस 75 है और आर जो है ये रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है वो 15% है। इसका फॉर्मूला होता है जी कि V is equal to D over R, जिससे कि V is equal to dividend over required rate. अब हमें डिविडेंड की कैलकुलेशन करनी है, तो dividend is equal to 80 या face value multiply by interest या एनुअल डिविडेंड इसका जो होगा। तो ये इसकी कैलकुलेशन के बाद इसकी वैल्यू आएगी 8। अब इसकी पुरानी वाली इक्वेशन में हम इसकी वैल्यू को पुट करेंगे और जो आंसर हमारे पास आएगा इंट्रिंसिक वैल्यू का वो 53.33 आएगा। अब, अब यहाँ पे भी इसकी जो इंट्रिंसिक वैल्यू है वो मार्केट प्राइस से कम है, तो ये भी जो स्टॉक होगा या सिक्योरिटी होगी वो ओवर वैल्यूड होगी। उसके बाद में नंबर 3 की सिक्योरिटी क्या चीज़ है कि कॉमन स्टॉक की इंट्रिंसिक वैल्यू हम लोगों को फाइंड आउट करनी है। यहाँ पे एक चीज़ का आप याद रखें कि ये जो ग्रोथ रेट दिया गया है तो ये common stock with constant growth होगा। ठीक है, इसलिए ये वाला फार्मूला इसमें पुट होगा। तमाम जो इसकी गिवन वैल्यूज़ हैं वो आपको बताई गई हैं, जैसे कि फेस वैल्यू 100 पर शेयर है, लास्ट ईयर डिविडेंड जो जिसे डी नॉट कहते हैं वो है टेन परसेंट, ग्रोथ रेट जिसे जी कहते हैं वो फाइव परसेंट है, market price eighty and R जो है वो फिफ्टीन परसेंट है। इसका जो फॉर्मूला क्या होता है जी, V is equal to D one over R minus G, जबकि डी वन जो है वो नेक्स्ट ईयर डिविडेंड है जिसकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। डी वन का फॉर्मूला होगा जी D one is equal to D naught one plus G. D one is equal to ten जो है वो इसकी डी नॉट पिछले साल की वैल्यू है और इसमें वैल्यूज़ को पुट करेंगे तो हमारे पास आंसर डी वन या नेक्स्ट ईयर के आएगा टेन पॉइंट फाइव। अब इंट्रिंसिक वैल्यू की इक्वेशन जो है इसके लिए है उसमें हम पुट करेंगे वैल्यूज़ तो हमारे पास क्या आंसर आएगा, वो आएगा intrinsic value is equal to one zero five. यहाँ पे एक आपको मैं बताता हूँ कि V is equal to D one over R minus G, ठीक है। तो आपने फिफ्टीन परसेंट जो रिक्वायर्ड रेट है उसमें से आपने ग्रोथ रेट को निकालना है तो वो बन जाएगा टेन परसेंट। अब इसको मज़ीद सिंप्लीफाई करेंगे तो V is equal to one zero five आएगा और मार्केट प्राइस से ये ज़्यादा है, ठीक है। तो जब हम यहाँ पे देख रहे हैं कि मार्केट प्राइस से इंट्रिंसिक वैल्यू जो है वो ज़्यादा है तो ये अंडर वैल्यूड स्टॉक होगा और ये प्रेफरेबल होगा। अब सोल्यूशन जिसका बी पार्ट का उसमें क्या बताया गया कि हमने बताना है कौन सा रिकमेंडेड है, कौन सा प्रेफरेबल है। जैसा कि हमने तीनों की वैल्यूएशन को काउंट किया है, कैलकुलेट किया है, तो जो कॉमन स्टॉक का है इंट्रिंसिक वैल्यू वो प्रेफरेबल है, क्योंकि जब इंट्रिंसिक वैल्यू मार्केट प्राइस से कम हो तो ये चीज़ प्रेफरेबल नहीं होती और ना ही प्रॉफिटेबल होती है। जबकि जब इंट्रिंसिक वैल्यू मार्केट प्राइस से ज़्यादा हो तो ये प्रॉफिटेबल होगा। और हमारी कैलकुलेशन में सिर्फ कॉमन स्टॉक ऐसा स्टॉक है जिसमें ये वैल्यू अंडर वैल्यूड है और ये जो है वो प्रॉफिटेबल है, तो इसलिए ये रिकमेंडेड है। होपफुली आपको इसकी समझ आई होगी। आपने खुद से पढ़ के ज़रूर और कैलकुलेशन करके फिर ही इसको अपना जो है सोल्यूशन पुट करना है। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you. Allah.